नाजीन आदाब मैं हुई उस्रा और आप देख रहे हैं MMC News इंडिया नाजीन अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप सच्छी और अच्छी खबरे सबसे पहले देख सकें मश्रीकी देली में हुए तशदूत पर New York Times ने सखत तनकीट करते हुए शाय की एक रिपोर्ट अकबार ने देली पुलिस के कल्चर को वहश्याना, मुतासिबाना और अकलियत मुखालिफ बताया अकबार ने देली फसादात के सिलसिले में बीजेपी लीडरों और देली पुलिस पर भी सखत तनकीट की New York Times ने देली फसादात के अबारे में अपनी रिपोर्ट में क्या पेश किया, देखिए इस पर हमारी मुकमल रिपोर्ट गुजिश्टर इनों मश्री की देली में जिसतारा हिंदू-मुस्लिम फिरकावाराना फसाद हुआ, आतिह जनी हुई, तीन सो से ज्यादा अफराद जखमी हुए और पचास से ज्यादा अफराद के हलाक होनी की खबर है न्यू यू यूर्क टाइम्स की रिपोर्ट में देली फसादात के सिलसिले में बीजेपी लीडरों और देली पुलीस के रवये पर सखत तनकीट की गई है रोजनामे इंकलाब ने अपने सफ़ए अवल पर एक खबर शाया की है, जिसकी सुरखी कुछिस्ताना है मरकजी वजीर दाखला अमिट शानयगर्च पार्लिमेंट में देली के फसादात में अपनी पार्टी के लीडरों देली पुलीस को किलीन चिट दे दी है और मुलका मीडिया भी इस फसाद के बयानिया को तबदील करने के लिए तरह तरह की हरकते कर रहा है ताहम आलमी मीडिया में इसकी जबरदस बाजगुष्ट हो रही है आलमी मीडिया देली के फसादात की पर्ते खोल रहा है और देली फसादात में मुलफिस लोगों के किरदार को उजागर किया जा रहा है इस तशद्दत के वाकिये की संगीनी को हकूमत के जरिये कम करने की कोशिश के बावजूद आलमी मीडिया देली पुलिस और बीजेबी के सियासत दानों की इंतिहा पसंदी को सखत तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है अमरीका के मशूर अकबार नियू यॉक टाइम्स ने देली फसादात की तफसीली रिपोर्टिंग की है उसने इस रिपोर्ट की सुर्खी लगाई है अगर हम तुम्हें मार दिंगे तो हमारा कुछ नहीं बिगड़ेगा देली पुलिस किस तरह मुसल्मानों के खिलाफ हो गई नियू यॉक टाइम्स ने अपनी रिपोर्ट का अगाद देली पुलिस के जल्म के वाके से किया है अखबार ने लिखा है हिंदू और मुसलिम भीड एक दूसे पर पत्थर फेक रही थी अली नाम का मुसलिम शक्स जिसे सड़क उगूर करके अपने बच्चों के पास जाना था उसने पुलिस से मदद मांगी और यही इसकी गलती थी अफसरान ने उसे जमीन पर गिरा दिया और उसका सर फोर दिया पुलिस वालों ने उसे दिगर मुसल्मानों को पीटना शुरू कर दिया यह लोग खून में लट पत थे रहम की भीक मांग रहे थे और उसमें से एकी अंदूनी चोट की वज़ा से दो दिन बाद मौत हो गई ताहम यह अफसरान उन पर हस रहे थे उन्हें अपनी लाटियों से टहूल के लगा रहे थे और उन्हें कोमी तराना गाने पर मजबूर कर रहे थे नियू यूर्क टाइम्स ने अली के अलफाज नकल किये हैं अगर हमने तुमें मार भी दिया तो हमारा कुछ नहीं बिगड़ेगा नियू यूर्क टाइम्स ने आगे लिखा है कि अभी तक पुलीस वालों की ये बात सच साबित हो रही है अकबार ने मजीत लिखा है हिंदुस्तान में ये बरसों में सबसे ज्यादा बत्तरीन फिरकावाराना खून खराबा है जिसको यहां कई लोग वजीराजा मोदी की हुकूमत में फलने फूलने वाले हिंदुत की इंतिहा पसंदी का नागुजीर नतीजा समझते हैं उनकी पार्टी ने जंग जोयत ब्रांड वाली हिंदु कौम परस्ती को इस्तियार किया है और उस पार्टी के लीडरों ने खुले आम मुसल्मानों की तान और तश्नी की है हालिया मा में मोदी की कयादत में ऐसी पॉलिसियां बनाई गई हैं जिन्हें बड़े पेमाने पर मुसल्मानों के खिलाफ समझा जाता है इसके नतीजे में मुसल्म अक्सरियती रियासत जमू कश्मीर के रियासत का दर्जा खत्म कर दिया गया है अब मदीद ऐसे शवाहिद आ रहे हैं कि मोदी हुकुमत के मातहद बराहरास्त काम करने वाली देहली पुलीस जिसमें के चंद मुसल्म अफिसर्ज हैं एक मनसूबे के तहट मुसल्मानों के खिलाफ हो गई और उसने मौके बा मौके इंतिहाई सर गर्मी के साथ हिंदू हुजुम का साथ दिया जो मुसल्मानों के घरों को जला रही थी और मुसलिम खानदानों को निशाना बना रही थी मतादिद वीडियो में देखा जा सकता है कि पुलिस अफसरान मुसलिम मुजाइदीन को पीट रहे हैं और उन पर फत्तर फेंक रहे हैं और हिंदू हुजूम का इशारा करके अपने साथ आने को कह रहे हैं न्यू यॉर्क टाइम्स ने एक पुलिस अफसर के हवाले से मजीद कहा है मुतासरा इलाकों में अफसरान को हुक्म दिया गया था कि वो अपनी बंदूकें पुलिस स्टेशन में जमा करा दे न्यू यॉर्क टाइम्स के सहाफियों ने तशदुत के दोरान खुद अफसरान को ये कहते हुए सुना कि उनके हाथों में सिर्फ लाटिया हैं जबके उन्हें हुजूम से निमटिने के लिए बंदूक की जरूरत है न्यू यॉर्क टाइम्स ने मजीद लिखा है कि मताधित रिसर्च करने वालों के मताबिक जान बूच कर थोड़े पुलिस एहलकारों को तैनात किया गया और उनमें से भी महदूद एहलकारों के पास बंदूकें थी और वो मुक्तलिफ ग्रोग के माबें टकराओ मुसल्मानों के टार्गेट कलंग में तबदील हो गया अकबार ने लिखाए कि हिनसान ही हुकूद कारकुाना इसे मुसल्मानों का मुनजम क्तले आम करार देते हैं अकबार ने आगे लिखा है देली पुलीस में महिस दो फीसद मुसलवान हैं और हिंदोस्तान का पुलीसिया कल्चर एक जमाने से वह्षियाना, मतासिबाना, अकलियत, मुखालिफ और सामराजी नौयत कर रहा है ये पुलिस बरतान्वी सामराज की बाकियात है जब पुलिस का काम अवाम की खिदमत नहीं बलके मजामत कर रही अबादी को कुचलना था लेकिन मतादित मुशाइदीन के मताबिक कानून नाफिस करने वाली एजन्सियों की बीजेपी ने पूरी तरह सियासत कारी कर दी है मोदी की पार्टी की हुकमरानी वाली रियासतों में पुलिस मुसल्मानों को चुन-चुन कर निशाना बना रही है अखबार ने आगे लिखाए हिंदुत्व कौम परस्ती की लहर में चंद जज भेभा गए या फिर बाहर धकेल दिये गए हैं और उन्हें दूर अंदेश और जहीन करार दिया है ये सारी बाते सरकों पर हिंदुत्व हिंतिहा पसंदों को बेखोफ बना रही है अखबार ने मजीद लिखाए कि जब गव रक्षक मुसल्मानों की मॉब लिंचिंग कर रहे थे तो वो खामोश थे लेकिन अब चुके मुसल्मान सरकों पर उतर आए हैं ऐसे में मुसल्मान समझते हैं कि उन्हें सबक सिकाने के लिए हुकूमत ने तशदुत को स्पॉंसर किया तो ये थी नाजरीन रोजनाम इंकलाब में शाया खबर जिससे जाहिर होता है कि देली में जो तशदुद हुआ हलाकते हुई आती जनी हुई उसका जिम्मादार आलमी मीडिया ने डेली पुलिस और बीजेपी लीडरों को टेहराया है ये तो नाजरीन हम फिर आजिरोंगे कुछ बड़ी खबरों के साथ तब तक के लिए हमें दीजे जाज़त और देखते रहिए एमेंसी नीज इंडिया और हमारे चैनल को ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब कीजिए चुक्रिया खुदा आफिस